हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बेक टो चिकीज बाइलोजी अनदर वीडियो टूटोरियल इन दिस वीडियो टूटोरियल आई एम गोईंग तो डिसकस अबाउट बैस टॉप बी टैक इन फूड टेकनोलोजी कोलेजिज इन इंडिया आज हम लोग बात करेंगे बी टैक इन पूडैक को ओन्से इंसिटिक्टूशंट कोंठ से हैं कोंकोंसे से उनिवयस्टिज हैं इंडिया के अंदर जहां से आप लोग अपना पूडैक इन फूड़ूड टेक्न लोजी कॉर्स कर सकते हैं बो सारे सब्सक्राइबर्स की पिछले कहीं दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर बीटेक इन फूड टेकनलोजी जो कोर्स है इसके कौन-कौन से colleges है इंडिया के अंदर इसके कौन-कौन से institutions हैं इंडिया के अंदर जो highly reputed हैं और जो best हैं जहां से हम लोग अपना ये कोर्स कर सकते हैं तो फ्रेंड्स उन से भी स्टुडेंट्स की रिक्वेस्ट पर ही मैं आज आप लोगों के साथ में यहां पर डिसकस करूंगा इंडिया के कुछ बैस्टोप रेपुटेटिड बीटेक इन फूड टेकनलोजी इंसिट्यूशन के बारे में तो आप लोग इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखे आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल भी इसकिप मत करें तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों के साथ में डिसकस करता हूँ हम लोग स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट जो हमारा यहां पर इंसिट्यूशन है वो है हमारा जादवपूर युनिवस्टी कोलकत्ता वेस्ट बैंगॉल जादवपूर युनिवस्टी जो है यह एक गोर्मेंट युनिवस्टी है जो कोलकत्ता में है वेस होता है यह आप लोगों को पता होना चाहिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बिल्डा इंसिट्यूट ऑफ टेक्नोलोजी मैसरा ठीक है यह बिल्डा इंसिट्यूट ऑफ टेक्नोलोजी जो है यह हमारा मैसरा में है राची में है नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं लवली प्र मुंबई में है और यहां से भी आप लोग अपना V.Tech in Food Technology Course कर सकते हैं नेक्स्ट मोग बात करते हैं BHU ARNAC, BANARAS हिंदु उनिवस्टी ARNAC, यह हमारा UP में है यहां से भी आप लोग अपना V.Tech in Food Technology Course कर सकते हैं नेक्स्ट मोग बात करते हैं वीर माता जी जाबाई टेकनोलोजिकल इंसिच्ट्उट मुंबई यहाँ से भी आप लोग अपना वी टेकिन फूड टेकनोलोजी कोर्स कर सकते हैं next अम लोग बात करते हैं hbtu kanpur hbtu kanpur means harcot butler technological institute kanpur या harcot butler technological university kanpur पहले ये एक institute हुआ गरता था hbti ठीक है harcot butler technological institute और अब जो है ये एक university हो गई है harcot butler technological university यहां से भी आप लोग अपना B.Tech in Food Technology course कर सकते हैं और यह भी एक इंडिया की Reputated University है जहां से आप लोग अपना यह course कर सकते हैं और यह एक Government University है नेक्स्ट अम लोग बात करते हैं जामिया हमदर्द New Delhi जामिया हमदर्द New Delhi जो है एक Reputated India का एक institution है एक उनिवस्टी है इसके बा इसकी कितनी reputation है यह भी आप लोगों को पता होगा नेक्स्ट अम लोग बात करते हैं संत लोंगोवाल इंसिटूट ओफ इंजिरिंग एंड टेकनोलोजी यह हमारा लोंगोवाल में है तो यहां से भी आप लोग अपना B.Tech in Food Technology course कर सकते हैं नेक्स्ट अम लोग बात करते हैं NIFTEM यह हमारा सोनिपत में है यह एक institution है यहां से भी आप लोग अपना B.Tech in Food Technology course कर सकते हैं नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं आई-ाई-एफ-पी-टी यह हमारा तंजोर में है यहां से भी आप लोग अपना B.Tech in Food Technology course कर सकते हैं नेक्स्ट बात करते हैं Amit University Amit University के इंडिया के अंदर बहुत सारे campus हैं ठीक है तो Amit University का जो नोटा campus है उसमें आप लोग अपना B.Tech in Food Technology course कर सकते हैं और Amit University का जो second campus लखनों में है सोरी वहां से भी आप लोग अपना B.Tech in Food Technology course कर सकते हैं तो यह जो institutions मैंने आप लोगों के साथ में डिसकुसी हैं इंडिया के कुछ इंसिट्यूशन से अपना यह course करना चाहते हैं तो आप लोगों के पास में 12th class में physics, chemistry और math होना जरूरी है अगर आप लोगों के पास में physics, chemistry, biology है तो आप लोग सिर्फ private institution में admission ले सकते हैं इस course में आप लोगों को government institution admission नहीं देगा क्योंकि बहुत सारे जो government institutions होते हैं वो I IITJE का जो score होता है उसके भिहाब पर admission देते हैं और IITJE का जो exam है वो सिर्फ physics, chemistry और math वाले students ही दे सकते हैं physics, chemistry, biology वाले students जो हैं IITJE का exam नहीं दे सकते हैं तो यह एक बहुत ही एक बड़ा वहाँ पर problem हो जाता है physics, chemistry और biology students के साथ में I hope friends यह वीडियो आप लोगों के लिए measure or crucial role play करेगी और इस course को करने के बाद आप लोगों को बहुत सारी जो food manufacturing companies होती हैं इंडिस्ट्री होती हैं like जैसे Cadbury हो गया आप लोगों का अमूल हो गया आप लोगों का बहुत सारी और food की कमपनियां होती हैं जहां पे आप लोग अपना यह course करने के बाद फर्दर आप स्वीच कर सकते हैं तो और आप लोग government government jobs के लिए आप लोग फूर्दर स्वीच कर सकते हैं आप लोग food inspector बन सकते हैं food inspector बनना आप लोगों की डीजी हो जाता है जब आप लोग बीटेक इन food टेकनलोजी कोर्स कर लेते हैं सोरी सो थैंक यू फ्रेंज थैंक यू फॉर वचिंग और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कर लें क्यूंकि नेक्स्ट वीडियो जो हम लो लोगों को तभी जाएगा अगर आप लोगों ने वहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो थैंक यू फ्रेंज थैंक यू फॉर वचिंग